नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Amit Maheshwari आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, पिछले कुछ वर्षों में ना भारत में स्टार्टअप का चलन बहुत तेजी से बढ़ रहा है। लोगों को लगता है बिल्कुल नया कॉन्सेप्ट है। आज कोई भी व्यक्ति अपने मन में business का प्लान बनाता है, आइडिया बनाता है और सोचता है कहीं से एक बढ़िया इन्वेस्टर मिल जाए जो मुझे बहुत अधिक पैसा दे दे और उसके पैसे पर मैं business को खड़ा कर लूं। तो मेरी एक बात को समझ लीजिएगा, आज जो इन्वेस्टर है ना वो बड़ा समझदार है, उसको पता है कि कौन सा ऐसा स्टार्टअप है जो ठीक तरीके से ग्रो कर सकता है। फिर भी पॉसिबिलिटी 97% एक स्टार्टअप की फेल होने की हो जाती है। और शार्क टैंक इंडिया ने ना तो लोगों का दिमाग ही खराब कर दिया है। उनको लगता है मैं एक business का प्लान बनाऊंगा, कोई एक प्रोडक्ट बनाऊंगा और वो प्रोडक्ट उठा के स्टार्टअप फंडिंग इवेंट में जाऊंगा या शार्क टैंक इंडिया में जाऊंगा और मैं करोड़ों की फंडिंग ले लूंगा। ये मिलियन डॉलर बिलियन डॉलर का जो आंकड़ा देखते हैं ना, उसको देखकर तो हर व्यक्ति के सपने बहुत बड़े हो जाते हैं। सपने बड़े देखना बहुत अच्छी बात है, कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपके व्यापार का आकार क्या है, फर्क इस बात से पड़ता है कि क्या आप बड़े सपने देखने के लिए तैयार हैं। हाँ, अगर आप बड़े सपने देखने के लिए तैयार हैं ना तो इन्वेस्टर भी आपके सपने पर पैसा लगाने के लिए तैयार है, बशर्ते आपको यह तो पता हो कि इन्वेस्टर को ढूंढना कैसे है और यदि इन्वेस्टर मिल जाए तो उसको पिच कैसे करना है। और पिच करने का मतलब ये नहीं होता कि आप इन्वेस्टर के पास जाएंगे, अपनी कहानी सुनाएंगे, अपना आइडिया बताएंगे और वो आपको थाली भरकर पैसा आपके बैंक अकाउंट में जमा कर देगा। ज़रूरत क्या है? ज़रूरत है एक फंडिंग के लिए बेहतर प्रपोजल डिजाइन करने की और एक ऐसा प्रपोजल जो इन्वेस्टर अच्छी तरीके से समझ सके। तो आप में से कई बार ये पता ही नहीं होता कि प्रपोजल बनाना कैसे है। आज इसी विषय पर हम बात करने वाले हैं, how to create business financial plan to pitch an investor. एक इन्वेस्टर को अगर आपको पिच करना है ना तो business financial plan क्या बनाना है। दोस्तों, financial plan का मतलब ये नहीं है कि मेरे पास एक प्रोडक्ट है जी, बहुत अच्छी क्वालिटी है, बहुत अच्छी सर्विस है, मेरा रीजनेबल प्राइस है और मार्केट में जाऊंगा तो खूब बिकेगा। इन्वेस्टर इस बात पर एग्री नहीं होता। वो कहता है मुझे business की वायबिलिटी बताओ, कितना investment लगेगा, कितना समय लगेगा, कॉम्पिटिटर कौन है, मार्केट शेयर क्या है, बहुत सारी बातें पूछता है। और सभी सवालों के जवाब देने के बाद अगर इन्वेस्टर सेटिस्फाइड है तभी आपके business plan में, आपके प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करने के लिए तैयार होता है। तो सबसे पहला स्टेप क्या हुआ, आपके पास एक बेहतरीन business plan होना चाहिए जो इन्वेस्टर को आसानी से प्रभावित कर सके।
Metta's Lifestyle presents world-class hygienic stainless steel modular kitchen, vanity and wardrobe, rust-free, termite-free with soundless technology.
तो कैसे बनाते हैं business plan, चलो इस बारे में बात करते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, क्रिएट अ समरी। सबसे पहले एक समरी लिखें, किसके बारे में, about your company, product, service. आपकी कंपनी का गोल क्या है, विजन क्या है, अचीवमेंट्स क्या है, आपका मिशन क्या है, आप जो प्रोडक्ट लेकर आ रहे हैं वो मार्केट की क्या प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहा है, या कंज्यूमर के लिए कितना बेहतर है और कंज्यूमर को प्रोडक्ट लेने के बाद क्या फायदा होने वाला है, कितना बड़ा मार्केट शेयर आपके पास है जिसमें आप कंज्यूमर को वो प्रोडक्ट जब देंगे तो एक समस्या का समाधान होगा, या वो कंज्यूमर उस प्रोडक्ट को यूज करने के बाद अपने आप को वैल्यू एडिशन लेता हुआ समझेगा। तो सबसे पहले आपकी कंपनी की पूरी प्रोफाइल होनी चाहिए जिसमें आपके प्रोडक्ट हैं, सर्विस हैं, आपकी कंपनी का गोल क्या है। देखिए फ्रेंड्स, एक जैसे business में ना एक कंपनी बहुत बड़ी हो जाती है और एक पीछे रह जाती है। इसके पीछे कारण क्या है? इसके पीछे कारण है कंपनी के ओनर का, डायरेक्टर का गोल क्या है, फाउंडर का गोल क्या है, आपका गोल क्या है, विजन क्या है, क्या आपकी पास्ट अचीवमेंट्स हैं, आपने पिछले समय में क्या-क्या किया हुआ है और आपका मिशन क्या है कि किस उद्देश्य को लेकर आप आगे बढ़ रहे हैं। ये सारी बातें ना एक इन्वेस्टर को समझाना सबसे पहले बहुत जरूरी है। और उसके बाद डिटरमाइन योर फंडिंग नीड। आपने ये तो समझा दिया भाई ये मेरा business है, प्रोडक्ट है, सर्विस है, विजन है, ये मेरा गोल है, ये मेरा मिशन है। तो वो कहेगा आप मुझे ये बताओ कि आपको पैसे कितने चाहिए। आपने देखा होगा शार्क टैंक इंडिया में कई बार कई व्यक्तियों ने एक ऐसी मिस्टेक कर दी जिसकी वजह से उनका प्रपोजल रिजेक्ट हो गया, इन्वेस्टर आउट हो गया। कहता ठीक है, शार्क कहता है कि ठीक है मैं इन्वेस्ट करने के लिए तैयार ही नहीं हूँ, आउट हो गया मैं। क्यों? क्योंकि वो ये बता ही नहीं पाए कि उनको पैसा कितना चाहिए। तो आप देखिए सेटअप ऑफ business में कितना पैसा लगेगा। सबसे पहली बात, business को सेट करने के बाद जब आप business का प्रोजेक्ट शुरू कर देंगे उसमें कितना पैसा लगेगा, मार्केटिंग में कितना पैसा लगेगा। तो सबसे पहले आपको फाइनेंशियल नीड के बारे में बताना है कि आपको वास्तविकता में कितना फंड चाहिए। अब जो फंड आप लेंगे ये फंड किस आधार पर लेंगे, आप उसको इक्विटी के रूप में लेंगे या डेट के रूप में लेंगे। इक्विटी का मतलब है आप अपनी कंपनी के शेयर कुछ परसेंट उसको डाइल्यूट कर देंगे, उसके बदले पैसा लेंगे कंपनी की वैल्यूएशन कराने के बाद। आने वाले समय में एक वीडियो देने वाला हूं कि कंपनी की वैल्यूएशन कैसे की जाती है और कैसे हम ये समझें कि मेरी कंपनी की वैल्यू क्या होनी चाहिए। दूसरा, इक्विटी मतलब अपनी कंपनी की पार्टनरशिप के बदले, इक्विटी परसेंटेज के बदले आप फंडिंग लेंगे या डेट मतलब कर्ज, कि उनको इस बात से कोई मतलब नहीं है कि आपकी कंपनी की इक्विटी क्या है। वो कहेंगे कि हम आपको fix percentage of rent interest पर आपको डेट दे देते हैं, या आप फाइनेंसिंग के लिए और क्या मेथड अपनाएंगे, क्या डेट प्लस इक्विटी दोनों। आपने देखा होगा शार्क टैंक इंडिया में बहुत सारे इन्वेस्टर्स को कुछ डेट मिला और कुछ इक्विटी, या कई बार कुछ इक्विटी पर ही काम हो गया, या कई बार उन्होंने कहा कि हम इक्विटी लगाने के लिए तैयार नहीं है, हम तो आपको केवल डेट देंगे, कर्जा देंगे। तो आपको ये पता होना चाहिए कि आपकी जो फंडिंग की नीड है वो क्या है और वो कैसे लेने के लिए आप तैयार हैं। उसके बाद प्रोजेक्ट योर रिवेन्यू, आपको जरूरत है अपने रिवेन्यू को प्रोजेक्ट करने की। अब रिवेन्यू का मतलब क्या है, जब आप business का सेटअप कर लेंगे, प्रॉपर मार्केटिंग कर लेंगे, तो कितना एक्सपेक्टेड रिवेन्यू आने की संभावना है। या अगर आप ऑलरेडी business का सेटअप कर चुके हैं तो पिछले एक महीने में, पिछले तीन महीने में, पिछले एक साल में और पिछले पूरी ड्यूरेशन में जब से आपने business शुरू किया है आपको कितना रिवेन्यू जनरेट हुआ है, उसकी पूरी डिटेलिंग होनी चाहिए। जैसे एक्सपेक्टेड सेल्स प्रोजेक्शन कि अगर जब मेरा business सेटअप शुरू हो जाएगा, मार्केटिंग हो जाएगी, तो मेरा इतना सेल्स रिवेन्यू मेरे पास आ जाएगा, उसका आंकड़ा वो आपको देना है, उसकी कैलकुलेशन आपको देनी है। और उसके बाद हिस्टोरिकल डेटा कि पिछले तीन महीने में मैंने इतना टर्नओवर किया, पिछले एक महीने में इतना किया, पिछले हाफ ईयर में मैंने इतना किया, पिछले एक साल में इतना किया, और जब से आप business कर रहे हैं इतना किया। उससे क्या पता लगता है कि क्या आपका business प्रॉफिटेबिलिटी के साथ साथ ग्रोथ की संभावनाएं रखता है। अगर हाँ, तभी इन्वेस्टर आपके business में इन्वेस्ट करने के लिए तैयार होगा। आप मान लीजिए तीन साल पहले आपका प्रॉफिट था एक करोड़, दो साल पहले आपका प्रॉफिट रह गया अस्सी लाख रुपए और पिछले साल आपका प्रॉफिट रह गया साठ लाख रुपए। प्रॉफिट तो तीनों कंडीशन में है, पर ये डिक्लाइन, आपका प्रॉफिट लगातार घट रहा है। ऐसे में इन्वेस्टर इन्वेस्ट करने के लिए तैयार नहीं होगा। तो आपका हिस्टोरिकल डेटा बताएगा कि इन्वेस्टर इन्वेस्ट करेगा भी या नहीं। उसके बाद मार्केट साइज कितना है। मार्केट साइज का मतलब समझ लीजिए कि आप जो प्रोडक्ट या सर्विस बना रहे हैं पूरी इकोनॉमी में वो उस इंडस्ट्री में कितने मार्केट साइज को लीड करता है और उसमें से आपका मार्केट शेयर कितना है। फाइन, ये कैलकुलेशन लगाना बहुत जरूरी है। उसके बाद आपके प्रोडक्ट का प्राइस क्या होगा और आपके जो कॉम्पिटिटर्स हैं कंपटीशन में उनका प्राइस क्या है, उनकी क्वालिटी क्या है, आपकी वैल्यू एडिशन क्या है, आपने क्या एक्स्ट्रा उनसे किया है, उनसे अलग क्या किया है, और अगर कंपटीशन होता तो आप कैसे अपने कॉम्पिटिटर को बीट करेंगे, उसकी स्ट्रेटेजी क्या है। ये सारी चीज़ें डिटेल्ड होनी चाहिए। फाइनेंशियल वाइबिलिटी जब आप ठीक तरीके से किसी को समझा पाएंगे तभी वो व्यक्ति आपकी कंपनी में इन्वेस्ट करने के लिए तैयार होगा। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है वो है एस्टिमेट योर कॉस्ट। आपने ये तो बता दिया मेरे business में इतना पैसा लगेगा, मेरे business में इतना रेवेन्यू आने की संभावना है, तो आपको ये भी तो बताना होगा कि आपके business में एस्टिमेटेड कॉस्ट क्या आने वाली है। और कॉस्ट कौन सी, जब business का सेटअप हो जाएगा तो उसको चलाएंगे तो दो तरह की कॉस्ट होगी, एक फिक्स कॉस्ट और एक वेरिएबल कॉस्ट। दोस्तों समझ लीजिएगा, फिक्स कॉस्ट वो कॉस्ट होती है जिस कॉस्ट में आपके प्रोडक्शन के कम या ज़्यादा होने का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। जैसे rent, rent of factory, rent of showroom, rent of shop, rent of godown, ये उतना ही रहना है, तो उसको बोलते हैं फिक्स कॉस्ट। बाकी काफ़ी सारी कॉस्ट वेरिएबल कॉस्ट होती है, तो आपको फिक्स कॉस्ट की डिटेल देनी है, वेरिएबल कॉस्ट देनी है, जैसे रेंट है, इलेक्ट्रिसिटी है, प्रोडक्शन कॉस्ट है, मार्केटिंग कॉस्ट है और बाकी सारे खर्चे। आप कहेंगे कि मेरा टोटल खर्चा पर मंथ इतना है और पर एनम इतना है और हर साल इस रेशो से बढ़ेगा, दस परसेंट बढ़ेगा, पंद्रह परसेंट बढ़ेगा, बीस बढ़ेगा, पचास बढ़ेगा, सौ बढ़ेगा, कितना बढ़ेगा। मार्केटिंग का बजट आप हर साल कितना बनाएंगे। अगले तीन साल की प्रोजेक्शन आपको बनानी होगी कि पहले साल मेरा ये ऑपरेटिंग कॉस्ट है, अगले साल ये होगा, उससे अगले साल ये होगा। जैसे हम रिवेन्यू की कॉस्ट बनाते हैं कि पास्ट में मेरा इतना रिवेन्यू था, प्रेजेंट में इतना रिवेन्यू है, भविष्य में इतना रिवेन्यू होगा, अगले साल इतना होगा, अगले साल इतना होगा, तभी तो पता लगेगा आपकी कंपनी ग्रोथ की ओर जा रही है, है ना। तो आप ये सारा कॉस्ट कैलकुलेट करें। उसके बाद क्रिएट कैश फ्लो स्टेटमेंट। अब ये कैश फ्लो ना दो तरह का होता है। देखिए जब कैश फ्लो की बात करते हैं ना, कैश फ्लो में दो चीज आती है, कैश इनफ्लो और कैश आउटफ्लो। आपका पैसा कब कब आपके पास आएगा और आपका पैसा कहां कहां जाएगा और उसकी ड्यूरेशन क्या होगी। जैसे मान लीजिए रेंट आपका महीने में एक बार जाता है, सैलरी महीने में एक बार जाती है, पर मार्केटिंग कॉस्ट आपकी हर दूसरे तीसरे दिन जाती रहती है, पेटी एक्सपेंसेस आपके लगातार जाते रहते हैं। ऐसे ही रिवेन्यू की बात आती है कि आपका सेल्स पर वॉल्यूम का पैसा कब आता है, हर महीने आता है, हर पंद्रह दिन बाद आता है या हर रोज आता रहता है। उसका साइकिल ऑफ रोटेशन फंड क्या है वो बताना जरूरी है, ठीक है ना। स्पेंड ओवर अरे गिवन पीरियड ऑफ टाइम, कि पूरे गिवन पीरियड ऑफ टाइम में आपने कितना पैसा खर्च करना है। आपने कहा मैं पांच साल का प्रोजेक्ट दे रहा हूं, तो पांच साल में आपको टोटल कितना पैसा खर्च करना है। और how your business will generate enough cash To sustain for operation. आपने कितना पैसा जनरेट कर देना है अपने business में, अपने ऑपरेशन में सस्टेन करने के लिए, उसको चलाए रखने के लिए, उसको बचाए रखने के लिए कितना पैसा आपको खर्च करना पड़ेगा, उसके लिए कितना आउटफ्लो होगा और कितना पैसा आएगा, कितना इनफ्लो होगा, टोटल स्पेंड ओवर कितना होगा, कितना खर्चा आप करेंगे और कब कब होगा। ये सारी डिटेल कैश फ्लो स्टेटमेंट आपको देना बहुत जरूरी होता है। अब लोगों को पता ही नहीं होता कैश फ्लो स्टेटमेंट बनाए कैसे, तो ये चीजें हैं जो आपको बताती हैं कैश फ्लो स्टेटमेंट कैसे बनेगी। उसके बाद determine your break even point. अब ये ध्यान से समझिएगा, एक इन्वेस्टर ने business के सेटअप पर पैसा लगा दिया, आपसे कुछ परसेंटेज ऑफ इक्विटी ले ली। इसका मतलब ये नहीं है कि वो पर्सन अब ये देखेगा ही नहीं कि रिवेन्यू कब आने वाला है, वो देखेगा कि कितने समय में आपका ब्रेक इवन पॉइंट आएगा। इसको बोलते हैं BEP, BEP, break even point. अब उदाहरण से बताता हूं, मान लीजिए आपके पूरे business का जो ऑपरेटिंग खर्चा है वो 2 लाख रुपए है, सेल है आपकी 5 लाख रुपए और 5 लाख पे आपको 10% फायदा होता है। इसका मतलब आपको 50,000 रुपए का प्रॉफिट होता है, लेकिन ये ग्रॉस प्रॉफिट है, आपको 1.5 लाख रुपए का नेट लॉस हो जाता है, एक पचास। क्यों? 2 लाख खर्चा है, आपने कमाए 50, तो एक पचास का लॉस हो गया। अगले महीने या अगले 3 महीने में आपकी जो सेल थी वो 5 लाख से 10 लाख आ गई। अब आपका परसेंटेज कितना है? 10%, तो अब आपका 1 लाख रुपए आता है। अभी भी आपको 1 लाख का लॉस है। फिर आपकी सेल बढ़कर कितनी हो गई? 10 की जगह 15 लाख। अब आपको कितना था? एक पचास, फिर भी आपको 50,000 का लॉस है। अब आपकी सेल कितनी हो गई? 20 लाख। तो 20 लाख का 10% देखने में तो 2 लाख रुपए प्रॉफिट है, पर 2 ही लाख आपका खर्चा है। तो आ गया ब्रेक इवन पॉइंट पर, जहां आपके प्रॉफिट आपके खर्चे को कवर कर लेते हैं। इसका मतलब 20 लाख से ऊपर की सेल करेंगे तब प्रॉफिट होगा। मान लो आपने 30 लाख की सेल की तो 2 लाख पर तो खर्चा ही हो गया, बाकी बचा 1 लाख, वो आपका प्रॉफिट होगा। तो यहाँ ब्रेक इवन पॉइंट बताना बहुत जरूरी है ताकि आप अपने रिवेन्यू से अपने सारे खर्चों को कवर कर लें। और सबसे बेहतर होता है कि जितनी जल्दी आप ब्रेक इवन पे आएंगे उतनी ज़्यादा पॉसिबिलिटी है कि भविष्य में प्रॉफिट की ओर बढ़ते जाएंगे। उसके बाद analyse your financial ratios. Friend ध्यान रखिएगा, काफ़ी business ओनर को ये पता ही नहीं होता फाइनेंशियल रेशियो क्या है। उसे ये पता है कि भाई मेरे business में नेट प्रॉफिट है 1.5 लाख रुपए, ग्रॉस प्रॉफिट है 2.5 लाख रुपए, खर्चा है 1 लाख रुपए, तो 1.5 लाख मुझे नेट प्रॉफिट बचता है। रेशियोज नहीं पता कि सेल के हिसाब से मेरी क्या रेशियो है, नेट प्रॉफिट के हिसाब से क्या रेशियो है, जो investment लगा है उसके हिसाब से क्या रेशियो है। तो आपको क्या कैलकुलेट करना है? आरओआई, रिटर्न ऑन investment. एक इन्वेस्टर इस बात को जरूर चेक करता है कि मान लीजिए उसने 2 करोड़ रुपए लगा दिए और 2 करोड़ पर उसको 2 लाख रुपए का प्रॉफिट हुआ एक साल में टोटल investment पर, तो आरओआई कितनी हो गई?
दो करोड़ का कितना परसेंट है ये, दो लाख, एक परसेंट। वो कहेगा आरओआई कितनी, रिटर्न ऑन investment कितनी है, ये कैलकुलेट करना बड़ा जरूरी है। उसके बाद डेट टू इक्विटी रेशियो, कि आपने एक ओनर को जितनी इक्विटी दी हुई है उसके कंपैरेटिवली आपके पास लोन कितना है। ऐसी जब हम शेयर खरीदते हैं तो डेट इक्विटी रेशियो देखते हैं कि इस कंपनी के पास इक्विटी कितनी है, मतलब इसकी कैपिटल कितनी है, इक्विटी कैपिटल, और उस पर कर्जा कितना है। मान लीजिए आपकी कंपनी के पास इक्विटी है दो करोड़ रुपए, लेकिन आपके ऊपर कर्जा है सात करोड़ का, तो क्या अच्छा business प्रॉफिट रेशियो है या अच्छा business का मॉडल है? नहीं। आपकी इक्विटी है दो करोड़ रुपए और आपका डेट है मान लीजिए पचास लाख रुपए या एक करोड़ रुपए या दो करोड़ भी हुआ तो कहेंगे कि इसका कुछ भी नहीं बचता, जीरो आ रहा है। तो डेट इक्विटी रेशियो कैलकुलेट करना। ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो, आप जो सेल कर रहे हैं और जो कॉस्ट आ रही है उनके बीच का डिफरेंस क्या है और आपका ग्रॉस प्रॉफिट का रेशियो कितना है, कितने परसेंट प्रॉफिट है, ये आपको देखना है। नेट प्रॉफिट रेशियो कितना है और फाइनेंशियल हेल्थ कैसी है आपके business की। कई बार मैंने आपको अभी एग्जांपल बताया था कि आपका business पहले एक करोड़ के प्रॉफिट पे था, फिर अस्सी लाख रह गया, फिर साठ लाख रह गया। प्रॉफिट तो हर बार है ना, पर आपकी फाइनेंशियल हेल्थ खराब है, आपके business की प्रॉफिटेबिलिटी की जो रेशियो है वो खराब है, मतलब आपका business नीचे जा रहा है। तो आपके business की फाइनेंशियल हेल्थ क्या है ये कैलकुलेट करना बड़ा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद डेवलप अ फंडिंग स्ट्रेटेजी, कि आप जो फंड लेंगे ना वो किस तरह से लेंगे, मतलब रेजिंग ऑफ फंड कैसे होगा ये समझना बड़ा जरूरी है। अब रेजिंग ऑफ फंड में फिर वही बात है कि आप जो फंड लेने वाले हैं एक इन्वेस्टर से, वो कौन सा होगा, वो इक्विटी फाइनेंसिंग होगी कि आपने अपनी कंपनी की इतने परसेंट इक्विटी देने के बाद एक सर्टेन अमाउंट, सपोज दो करोड़ रुपए ले लिया, ठीक है ना, तो इसको बोलते हैं इक्विटी फाइनेंसिंग। डेट क्या होगा, जिसमें हम जीरो इक्विटी, इक्विटी नहीं दे रहे, हम सिर्फ कर्ज ले रहे हैं और कर्जे के ऊपर परसेंटेज ऑफ इंटरेस्ट होगा कि कितने परसेंट पर लेंगे और कितने समय में वापस करेंगे। एक तरह से वैसे ही बैंक फंड हो गया जैसे आप बैंक से कर्जा लेते हैं, किसी प्राइवेट फाइनेंसर से लेते हैं, किसी रिलेटिव से लेते हैं, किसी नोन पर्सन से लेते हैं, प्रॉपर्टी को गिरवी रख कर लेते हैं। तो आप कैसे पैसा लेंगे, इक्विटी लेंगे, डेट लेंगे, या डेट और इक्विटी दोनों के लिए आप तैयार हैं। अगर आपने देखा होगा शार्क टैंक इंडिया में कई business अपॉर्चुनिटीज में डेट प्लस इक्विटी दोनों ही दी गई है, मतलब कर्जा भी दिया गया है ताकि फिक्स परसेंटेज ऑफ इंटरेस्ट मिलता रहे, साथ ही साथ इक्विटी भी ली गई है ताकि आने वाले भविष्य में जब प्रॉफिट हो तो जो शार्क्स हैं, इन्वेस्टर्स हैं, उनको भी प्रॉफिट हो। उसके बाद क्या इंपॉर्टेंट बात है, सबसे लास्ट जो इंपॉर्टेंट बात है, इंक्लूड सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स। फ्रेंड्स, आपने जो प्रपोजल बनाया है ना, पास्ट परफॉर्मेंस के आधार पर, अपनी कंपनी के आधार पर, अपनी इक्विटी के आधार पर, अपनी शेयर होल्डिंग के आधार पर, इन सबके ना प्रूफ होते हैं। आपको क्या करना है, जैसे आपकी कंपनी का रजिस्ट्रेशन आपने बना दी प्राइवेट लिमिटेड, कंपनी तो आपकी कंपनी का रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट, आपके कितने नंबर ऑफ डायरेक्टर्स हैं, डायरेक्टर की कितनी इक्विटी है, D I N director identification number, आपकी कंपनी का पैन नंबर, आपकी कंपनी की income स्टेटमेंट, आपकी पुरानी बैलेंस शीट, आपकी tax रिटर्न, मतलब वो सारे प्रूफ जो इस बात को प्रूव कर दें कि आपने जो कुछ भी बताया है वो वही है जो मेरी स्टेटमेंट पर है। अब यहां पर सबसे बड़ी प्रॉब्लम उन लोगों को होती है जिनकी एक्चुअल में वाइट ट्रांजैक्शन कम है और रियल जो income है, रियल जो business का वॉल्यूम है सेल्स का, वो बहुत बड़ा है। मतलब ब्लैक एंड वाइट, कच्चा पक्का, सफेद काला, जो इस तरह से business कर रहे हैं ना, उनकी कंपनी की वैल्यूएशन हमेशा उनके वाइट के आधार पर होती है। इसीलिए फ्रेंड्स बहुत ज़रूरी है कि अपने business को सिस्टमेटिक business फॉर्मेट में ही डेवलप करें ताकि आपकी कंपनी की एक्चुअल वेल्थ का पता लग सके, उस एक्चुअल हेल्थ का पता लग सके, आपकी फाइनेंशियल वाइबिलिटी का पता लग सके। और एक इन्वेस्टर इन्हीं डॉक्यूमेंट्स के आधार पर एक कंपनी में इन्वेस्ट करने के लिए तैयार होता है। इसके अलावा इन्वेस्टिंग से रिलेटेड, फाइनेंसिंग से रिलेटेड, वेंचर कैपिटलिस्ट से रिलेटेड, स्टार्टअप फंडिंग से रिलेटेड आप किसी भी तरह की कंसल्टिंग करना चाहते हैं तो आप मेरी टीम को कॉल कर सकते हैं, वो आपको इनवाइट करेगी, आपकी मुझसे पर्सनल मीटिंग होगी और मैं आपको गाइड करूंगा कि कैसे एक प्रपोजल डेवलप करना है और अपने business को नेक्स्ट लेवल लेकर जाना है। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।